कभी एक वक्त हुआ करता था जब भारत में लोगों का गाड़ी लेने का सपना होता था तो हर कोई यही चाहता था कि उसके पास एक ambassador कार हो। बड़े-बड़े पैसे वाले businessman देश के प्रधान मंतरी से लेकर आम आदमी भी इसकी सवारी करते थे। जब यह कार बनी थी तब यह भारत के अंदर सबसे जादा पसंद की जाने वाली कारों में से एक थी। इस कार को उसमें दे किंग आफ रोड भी कहा जाता था। हिंदुस्तान ambassador को आम लोग तो पसंद करते ही करते थे। पर उससे भी जादा दिवाने तो इसके बिजनसमें बड़े-बड़े अधिकारी और पैसे वाली लोग हुआ करते थे। जिसका मेंन रीजन था इसका प्राइज और जिसकी बज़े से आम लोग भी इसे आसानी से खरीच सकते थे। पर सवाल तो यह आता है कि इतनी पसंद की जाने वाली और शांदार कार आखरकार गायब कहा हो गई। जिसे हिंदुस्तान के हर एक कोने से लोग पसंद किया गरते थे। तो शुरुवात करते हैं हिंदुस्तान एंबेज़र की पूरी जर्मी की आकरकार इसकी शुरुवात कैसे और कब होई तो इस कहानी की शुरुवात सन 1956 में होई जब इसका नाम हिंदुस्तान मोटर्स था अपनी खुद की कार बनाई जुसका नाम था हिंदुस्तान 1-0 और लैंड मास्टर एंबेज़र गाड़ी की जो सबसे खास बात थी वो ये थी कि ये पूरी तरह से भारत में बनाई गई थी हिंदुस्तान मोटर्स ने एंबेज़र को मौरिस ऑक्सफोर्ड सीरीज की एक गाड़ी को देखने के बाद बनाने के बारे में सोचा था मौरिस की वो गाड़ी सिर्फ और सिर्फ अमीरों के लिए ही थी हिंदुस्तान मोटर्स चाहती थी कि वो एक ऐसी गाड़ी बनाए जिससे भारत के आम लोग भी अफोर्ट कर सकते हो इसके बाद 1994 में हिंदुस्तान मोटर्स ने एमबेज़र कार बनाने का काम शुरू किया वो नहीं चाते थे कि इस गाड़ी में कुछ भी विदेशी हो और ये पूरी तरह से मेड इन इंडिया हो कड़ी मेनत के बाद 1957 में पहली बार एमबेज़र ने भारत की सड़कों पर अपना सफर शुरू किया था किसी को नहीं पता था कि गाड़ी आते ही इस तरह से धूम मचा देगी इसमें हिंदुस्तान मोटर्स का 1478 सीसी का इंजन लगा हुआ था एक तरह से गाड़ी बहुत ही जादा मजबूत थी तो वहीं दूसरी तरफ इसके अंदर स्पेस भी बहुत था भारत की सडकों के लिए बहुत ही कारगर साबित हो रही थी और उबर खावर रोड पर ये एकदम मक्कान की तरह चलती थी इसकी सबसे बड़ी खासियत ये थी कि इसका इंजन जो बाकी गाड़ीयों के इंजन की तरह थोड़ी सी कटनाई में दम नहीं तोड़ता था Ambassador ने उस दिन के बाद से कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और हर गुजरते दिन के साथ इस गाड़ी का नाम लोगों की जबान पर चड़ता जा रहा था और देखते ही देखते सबकी पसंदीदा कार बन गई है अपने पहले मॉडल के सफल होने के बाद से Ambassador ने समय समय पर नई मॉडल बनाना भी शुरू कर दिये थे हर बदलते मॉडल के साथ वो और भी अच्छी होती जा रही थी Ambassador के निर्माताओं ने भी नहीं सोचा था कि उनकी कार लोगों को इस कदर पसंद आएगी Ambassador हर किसी की पसंद बन चुगी थी और पूरे देश में लोगों के बीच इस Ambassador गाड़ी की मांग इतनी बढ़ चुगी थी कि Factory में इसकी Manufacturing Limitations तक को बढ़ाना पड़ गया था देखते ही देखते एए Ambassador कार भारत की सबसे सफल कार बन गई थी Ambassador कंपणी की कार बाकी काड़ियों की तरह जल्दी से खराब नहीं होती थी इसका Maintenance खर्च काफी कमाता था और यही कारण रहा कि कोई भी इसे खरीदने के बाद निराश नहीं रहता था कहते हैं कि एक वक्त पर इस कार की मांग एतनी बढ़ गई थी कि 16% Ambassador कार तो सरकारी लोग ही ले लिया करते थी हर किसी के लिए Ambassador कार पहली पसंद थी सुरक्षा और कमफ़र्ट के मामले में उन्हें इस से अच्छी कोई गाड़ी ही नहीं दिखाई देती थी लोग Ambassador कार के पीशे बिलकुल पागल थे ऐसा कहा जाता है कि साल 1984 में Ambassador के गाड़ियों की इतनी मांग थी कि उस साल लगभग एक लाग से जादा गाड़ियों का निर्मान हुआ था और 2004 में तो हिंदुस्तान मोटरस ने 9 लाग Ambassador कार का प्रोड़क्षन किया था इस कार में अमीर गरीब कोई भी सवारी कर सकता था इसकी सबसे बढ़ियां बात थी कि बहुत ही कमफर्ट वाली सवारी थी जिसमें आप कम पैसों में भी लंबा सफर तै कर सकते थे रोड भले ही कितनी खराब हो और इसके अंदर आपको कुछ असहजता महसूस नहीं होते थी उस समय तक भारत में टाक्सी के रूप में इससे अच्छी कोई गाड़ी आ ही नहीं पाई थी बड़ी-बड़ी विदेशी कमपनिया भी अपनी गाड़ी इसके सामने ले आई लेकिन कोई टिक नहीं पाई थी इस गाड़ी में एक सर्वे के तहद एमबेजर को दुनिया की सबसे अच्छी टैक्सी चुना गया था और ये ना सिर्फ हिंदुस्तान मोर्टर्स बलकी हिंदुस्तान के लिए गौरव की बात थी कि इसे इतना बड़ा मुकाम हासिल हुआ एमबेजर भारत की सबसे लंबी चलने वाली कार थी सालों से अपनी एक ही डिजाइन के साथ लोगों के सामने आती रही थी और किसी को नहीं पता था कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि इस गाड़ी को कोई पूछने वाला भी नहीं होगा और इसे पूरी तरस से बंद कर दिया जाएगा अपने पुराने डिजाइन पर ही बने रहना एमबेजर के लिए असली परिशानी बन बैठा जमाने में नई सस्ती और अच्छी गाड़ियां आने लगे थी जो एमबेजर से ज़ाधा किफायती थी बदलते वक्त के साथ लोगों ने भी अपनी सोच को बदलना शुरू कर दिया और एमबेजर पर कोई नजर ही नहीं डाल रहा था आखिर में दीरे दीरे इसकी मांग भी कम होने लगी और प्रोडक्शन आधे से भी कम हो चुका था 2014 के आते आते हिंदुस्तान मोटर्स ने ये गोशित कर दिया कि वो अब एमबेजर की और गाड़ियां नहीं बनाएंगे थोड़े ही समय में स्तिती और खराब हो गई और फैबरी 2017 तक हिंदुस्तान मोटर्स बिकने की हालत में आ गया गया कमपनी के मालिकों ने आखिर में पूरी कमपनी फ्रांस के मोटर कमपनी पूजो को बेज दिया और वो भी महज 80 करोर रुपे में और इसी के साथ ही एक ही दिन में एमबेजडर कार वर्दमान से एतिहास बन कर रह गई एमबेजडर कब वापसी करेगी ये तो कोई नहीं जानता लेकिन एमबेजडर एक नाम नहीं बलकि एक एहसास थी जिन्हों ने उसका अनुहो लिया है वही जानते हैं कि आकरकार वो उनके कितना करीब थी आज एमबेजडर दुल्लव प्रजाती की गाड़ी बन चुकी है एमबेजडर कार बेशक आज भी सड़कों पर दिख जाती है लेकिन ना के बराबर वक्त की धूल में ये भले ही कहीं हो गई हो लेकिन भारती गाड़ी के इतिहास में इसका नाम सबसे उपर रहेगा वैसे दोस्तों आप में से कितने लोगों के आसपास ये गाड़ी मौजूद है या फिर पहले मौजूद थी नीचे कॉमेंट सेक्चन में कॉमेंट करके बताइए और वीडियो को जितना हो सके उतना शेर कीजिए फेसबूक और वाटसेप पर और हाँ सुब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ऐसे ही मज़दार वीडियो उसके लिए मिलते आप सेकली वीडियो में तब तक किली धन्यवाद